फिर चार तरीके के निर्णय होते हैं जिंदगी में। एक होता है मानसिक निर्णय, आसानी से घर बैठे बैठे काजू खाते खाते आदमी ले लेता है, एसी में बैठे बैठे, कूलर में बैठे बैठे ले लेता है। मानसिक निर्णय लेने में कभी भी कोई तकलीफ नहीं होती, सही है। फिर दूसरा चैलेंज आता है मानसिक निर्णय के बाद शारीरिक निर्णय, जो फिजिकल डिसीजन होता है। सबसे ज़्यादा तकलीफ होती है आदमी को मेहनत करते समय, पसीना बहाते समय, काम करते समय, अथक मेहनत करते समय, क्योंकि मेहनत करना आदमी चाहता नहीं है आजकल, तो बिल्कुल ही नहीं चाहता। सब कुछ चाहिए उसको घर बैठे बैठे, फ्री में, आराम से। मैंने तो ये तक देखा है कि आदमियों की तो छोड़ो, आजकल की कुत्तों की नस्लें भी आलसी हो गई हैं। 20 साल पहले जब कुत्तों के सामने पैदल जाते थे हम लोग, हमें याद है, तो कुत्ते खड़े हो जाते थे, खड़े हो जाते थे, एक्टिव हो जाते थे। मेरी गली के कुत्ते बता रहा हूं मैं, और जगह तो नहीं अभी इतना देखा ध्यान से। मेरी गली के कुत्तों के ऊपर आप गाड़ी चढ़ा दो तब भी आजकल उठते नहीं हैं, पता नहीं क्या हो गया, कौन सा नशा करते हैं ये समझ में नहीं आ रहा। समझ, बाप सच बता रहा हूं आपको, कभी आप नोटिस करना आज के बाद, कभी आप स्कूटी वगैरह चलाते हो, पहले कुत्ते दूर से गाड़ी आती थी खड़े हो जाते थे, पैदल आदमी आता था खड़े हो जाते थे, इतने एक्टिव होते थे 15-20 साल पहले जब हम छोटे थे। आजकल कुत्ते इतने आलसी हो गए हैं कि आप उनके मुंह पे ले जाके रोक दो तब भी खड़े नहीं होंगे, हॉर्न बजाओ तब भी खड़े नहीं होंगे, गाड़ी चढ़ा दो तो। मैं तो आजकल उनके साथ एक खेल खेलता हूं, जैसे ही मेरे को कुत्ता दिख गया सामने तो थोड़ी तेज ले जाऊंगा उसके पास, गुर्र, जैसे ही भागेगा उधर से, मैं तो कम से कम एक्टिव बना के रहूंगा, बाकी तो कोई बात नहीं। गली के चार ही तो कुत्ते हैं कम से कम। मैंने कहा तुम्हारे पीछे इतनी दौड़ाऊंगा गाड़ी, समझ में आ रहा है? मेरे पिताजी इनको टोस्ट खिलाते हैं, टोस्ट खिलाते हैं, रोटी खिलाते हैं, मैं गाड़ी दौड़ाता हूं उनके पीछे। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो कुत्ते भी आलसी हो गए। मेहनत, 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 मेहनत करनी पड़ेगी। घर जल्दी छोड़ना पड़ेगा, घर में लेट घुसना पड़ेगा, रोज काम करने का मन बनाना पड़ेगा। नौकरी ऐसी है कि आप उसको छोड़ नहीं सकते, तो नौकरी पे भी जाना पड़ेगा और टारगेट भी जीतना पड़ेगा। बोलो आप, और रोज अपने आसपास सब लोगों से बोल दो, पैनल पर बार बार बोल दो। ये बोलना क्या होता है? ये बोलना होता है चौथा पॉइंट, टाइगर लगाना है अपने पीछे, मजबूर करना है अपने आप को। आपने देखा एक बंदा पैनल पर डेली, भाई महतोष जी आर्मी वाला, बार बार बोलता था, इस बार आवाज नहीं आ रही, सब नहीं बोल रहे, आपकी बार बोलना। क्या बोलता था? इस बार समुंदर पार जाएगा ही जाएगा। बोलता था मैं तो सिंगा नाम है मेरा, जाऊंगा ही जाऊंगा। बोलो आप। बार फोन कर रहे हैं उसको, पूछ रहे हैं हाँ भाई महतोष जी, अरे बोला सर आप देखना अब की बार इक्यावन पार, अब की बार ऐसा, अब की बार वैसा। तो कितने लोग बोलते हैं कि चौथा काम, चौथा काम बार बार बोलना पड़ेगा। The power of spoken words जिसको बोलते हैं, कि जब आप ब्रह्मांड में कोई भी बात बार बार बोलते हो, बार बार निकालते हो, बार बार बोलते हो, तो वो बात जो है आपकी ब्रह्मांड में हकीकत होने लगती है। बोलो आप। बार बार उसने बोला, कोई आप याद करो, जब भी हर दिन पैनल चला, हर और हर बार उसने हैंड रेज करके क्या बोला, उस आदमी ने बार बार अपने पीछे टाइगर लगाया, क्या बोल के कि इस बार मैं तो सिंगा समुद्र पार करेगा, इस बार जाएगा, इस बार जाएगा, इस बार जाएगा, इस बार जाएगा। पासपोर्ट भी तीन ही दिन में बना है पासपोर्ट ऑफिसर के पास। बोला सर आर्मी में 26 साल नौकरी किया है, मैं इतनी तारीख को थाईलैंड जा रहा हूं कंपनी से जीत के, हमरा पासपोर्ट चाहिए ही चाहिए। उसको बोला ऑफिसर को चाहिए ही चाहिए। उसने उसी दिन इशू कर दिया, तीसरे दिन घर आ गया। उसी दिन इशू कर दिया, तीसरे दिन घर आ गया। क्योंकि आर्मी वाले को क्या चेक करोगे, आर्मी वाले का क्या रिकॉर्ड चेक करोगे, आर्मी वाले की क्या वेरिफिकेशन होगी, आर्मी वाले पर क्या शक करोगे, बाद में हो जाएगी सारी चीजें। उसने उसी दिन क्वालिफाई कर दिया, तीसरे दिन घर आ। समझ में आ रहा है पावर ऑफ स्पोकन वर्ड्स में बहुत ताकत है। आवाज नहीं आ रही, ताकत है कि नहीं है? तो चौथा पॉइंट है टारगेट जीतने का, बार बार रोज पैनल पर आइए। पैनल पर आने पर जान सूख जाती है कई लोगों की। मैं कई लोगों की तारीफ कर रहा हूं, मैडम रोज आती हैं पैनल पर। आ, क्या नाम है मैडम? हाँ, धर्म जी, धर्म कौर जी डेली पैनल पे आती हैं। हमारे आ, क्या नाम है, आरसी पाल साहब डेली पैनल पे आते हैं। आप आती हो डेली? डेली आती हैं मैडम भी। और काफ़ी सारे लोग, राकेश, राकेश के लिए मैं ताली बजवाना चाहूँगा, वो भाई साहब आते हैं पैनल पे, डेली आते हैं। ये आते हैं घोष साहब, घोष साहब को मैं ज़्यादातर देखता हूँ पैनल पे, हमेशा वीडियो ऑन करके रखते हैं। और वो भाई साहब आते हैं। सुरेंद्र जी डेली आते हैं, नौकरी पर रहें कहीं भी रहें, ये हमेशा आते हैं। वो जीपी वर्मा को मैंने ज़्यादातर देखा है, ज़्यादातर देखा है जीपी वर्मा को, वीडियो ऑन करके रखते हैं। सचिन पाल आते हैं, निर्मला पाल, सचिन पाल, याद हो गया है मेरे को नाम, निर्मला पाल, सचिन पाल डेली है। सोनलाल जी डेली आते हैं, सोनलाल जी के लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए। सोनलाल जी डेली आते हैं। मान जाओ, अपने बच्चों का भला सोचो, सुबह सुबह उठ नहीं पाते आप लोग। ऐसा रात को कौन सा रॉकेट बनाते हो जो सवेरा उठ नहीं पाते भाई?
ऐसा बाकी के लोग जो नहीं आते हैं उनसे पूछ रहा हूं, ऐसा रात को क्या रॉकेट बनाते हो आप? कोई ऐसे कौन से साइंटिस्ट हो कि आपको कोई टास्क मिला है कि अब की बार मंगल पे भेजा था ना, बोला अब की बार बृहस्पति पे भेज दे यार, तू बना रॉकेट। ऐसा कौन सा इंपॉर्टेंट काम है? कितने लोग मानते हैं ये आलस है, बहाना है? आलस है, बहाना है, बोलो आप। और यही हमको वो नहीं करने दे रहा जो वास्तव में हमको करना चाहिए। तो अभी कितने लोग बोलते हैं चौथा पॉइंट, चौथा पॉइंट मेहनत, जिसमें सबसे ज़्यादा लोग घबराते हैं। डिसीजन कौन सा? शारीरिक डिसीजन, क्योंकि मेंटल डिसीजन कोई भी ले सकता है कि मैं जीतूंगा, ले लिया, पक्का हो गया, मान भी गए हम, लेकिन असली आपकी परीक्षा कब होगी? फिजिकल डिसीजन के टाइम, जब डेली उठना पड़ेगा, डेली मेहनत करनी पड़ेगी, डेली एक्शन लेना पड़ेगा, और उस टाइम अगर आप कमज़ोर हो, इसका मतलब आपका मेंटल डिसीजन भी उतना मजबूत नहीं है जितना आप सोच रहे हो। आपने किसी और के प्रभाव से और किसी के चक्कर में आके, किसी का कुछ करके आपने वो मेंटल डिसीजन ले लिया है, लेकिन वो पक्का वाला डिसीजन आपका है ही नहीं। अब मैं इस जगह एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं, बड़ा खूबसूरत, आपको समझ में आना चाहिए, दिल तक पहुंचना चाहिए। सबसे पहले मेरे को बताएं कि कितने लोग आप में से माँ बाप हैं मेरी तरह, जिनके खुद के फिजिकल प्रोड्यूस किए हुए बच्चे हैं, मार्केट में घूम रहे हैं, कुछ कुछ जो भी, एक दो तीन जो भी हैं, मेरे तीन हैं। तो बच्चे हैं आपके? सबसे पहले ये बताओ कितने लोगों के बच्चे हैं? हाथ खड़ा रखेंगे, मेरी परमिशन के बिना हाथ डाउन नहीं करेंगे। हाँ जी, सारे बच्चे वालों ने हाथ खड़े कर लिए हैं? किसी का नीचे तो नहीं रह गया? पक्का सबका ऊपर है? अब देखो ऐसे है, एक, एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। इस धरती पर सबसे रेयर ब्लड ग्रुप है O negative. O negative group जो होता है ना, बहुत मुश्किल से मिलता है, बहुत मतलब इतनी परेशानी हो जाती है, जिनके मतलब पैर छूने पड़ते हैं लोगों के, जिसका ओ नेगेटिव। तो मान लीजिए कि आपके बच्चे का रेयर ब्लड ग्रुप है ओ नेगेटिव, और जरूरत पड़ जाती है ब्लड ग्रुप की, और आपके बच्चे का ओ नेगेटिव है। कितने लोग बोल है आपके का वास्तव में क्या? ठीक है, तो अब कितने लोग बोलते हैं कि अगर जरूरत पड़ गई तो अरेंज होगा? कैसी बात कर रहे हो, नहीं होगा? आवाज नहीं आ रही, क्योंकि बात किसकी आ गई है? बात बच्चे की आ गई है। और मैंने देखा है ऐसे लोग ना ओ नेगेटिव वालों को ढूंढ के रखते हैं पहले से। ज़्यादातर परिवार में माँ या बाप होते हैं, अगर वो ना भी हों तो ओ नेगेटिव वालों को ढूंढ के रखते हैं वो लोग। डॉक्टर भी उनको सलाह देते हैं कि कोई ओ नेगेटिव वाले के संपर्क में रहना, कभी ज़रूरत पड़ जाए तो, जिससे आपका काम चलाया जा सके। लेकिन अगर मान लो कि हो गया और ज़रूरत पड़ गई, और कितने लोग बोलते हैं फिर कुछ भी करना पड़े ओ निगेटिव खून मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता शर्मा जी ना मिले। बोलो, आवाज नहीं आ रही। मिलेगा नहीं मिलेगा? मिलेगा ना? तो ऐसे ही मान के टारगेट नहीं कर सकते आप कि होगा ही होगा सर, कैसी बात कर रहे हो आप? नहीं कर सकते क्या? कर सकते हैं। और ये बच्चे से रिलेट कर रहा हूं इस बात को, आप क्लोजिंग कर रहा हूं अपनी बात की, कि अगर आपने 10-20 बार टारगेट कर लिया हमारे यहां तो फिर ब्लड ग्रुप जो भी हो मिलेगा ही मिलेगा, लिखवा के ले लो आप। ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना मिले। बोलो। तो कितने लोग बोलते हैं मेरा एग्जाम्पल अच्छा लगा, दिल तक पहुंचा? कितने लोगों को लगा वास्तव में हम ही कमी कर रहे हैं सर, है हम ही कुछ मतलब ना उतना जोर नहीं लगा रहे जितना लगाना चाहिए, उतनी दम नहीं लगा रहे जितनी लगानी चाहिए, उतना नहीं कर रहे जो कि करना चाहिए, सुबह उठ तक तो नहीं पा रहे, पैनल पे सुबह वीडियो तो चालू नहीं कर पा रहे। मैं कई लोगों से पूछा वीडियो चालू क्यों नहीं करता पर्सनली, बोला सर मेरे घर में कोई ऐसी जगह ही नहीं है जहां पर मैं वीडियो चालू कर पाऊं। मान ली मैंने बात, मान ली, मैंने बहुत गरीबी देखी है, मान लिया, चलो मैंने कहा ठीक है आपके घर में ऐसी कोई जगह नहीं जहां आप वीडियो चालू नहीं कर पाते। पौने छः बजे उठ के आप गली में बाहर आ जाओ, लीड लगा के पौने छः बजे आप किसी पार्क में चले जाओ, पौने छः बजे आप छत पर चले जाओ, पौने छः बजे आप किसी और जगह चले जाओ। अगर आपको जुड़ना ही है, एक आदमी ने बोला सर मेरा इंटरनेट नहीं आता है सही तरीके का, इसलिए मैं वीडियो बंद करता हूँ। तो मैंने कहा तेरे को क्लियर है कि मेरे घर में इंटरनेट नहीं आता तो दो ऑप्शन है इसके, या तो सिम बदल, भाई तू आइडिया में है तो एयरटेल में जा, एयरटेल में है तो जियो में जा, और किसी में जा। अब किसी का भी इंटरनेट नहीं आ रहा, अगर आपका घर ऐसी जगह पे हो सकता है ऐसी जगह पे हो, तो तू बाहर निकल के आधा एक किलोमीटर कहीं तो जगह ढूंढ ले जहां इंटरनेट आता हो। बोलो आप। ऐसा आदमी अपने बच्चों को कल जब बच्चे बड़े होंगे और वो पूछेंगे कि यार तू सफल क्यों नहीं हो पाया, ये बोल पाएगा कि यार इंटरनेट नहीं आता था सुबह घर में, हमारे घर में कोई कोना ही नहीं था जहां वीडियो चालू करें। बोल पाएगा? क्या लग रहा है आपको? तो कैसे कैसे बहाने बनाते हैं लोग, कैसे कैसे अपने को छुपाने की कोशिश करते हैं, कैसे कैसे अपनी नकारात्मकता, अपनी आलस, अपने बहानों को बल देने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए सुबह सुबह उठिए, वीडियो चालू करिए। कितने लोग बोलते हैं कि सर आज से कोई करे ना करे, ये सौ बंदे आपको हमेशा वीडियो चालू करके मिलेंगे। कुछ तो स्ट्रेटजी और प्लानिंग बनाते हैं कि ये पैनल ही बंद करवा दो शर्मा जी का। कई लोगों को देखा है मैंने, प्लानिंग बनाते हैं कुछ कि यार ये पैनल बंद कराओ, क्यों? बोला यही मुसीबत दे रहा है सबसे ज्यादा। समझ में आ रहा है आपको? लेकिन मैंने भी कसम खा रखी है, मैंने दो ही कसम खा रखी है। एक तो अपने गली के कुत्तों को एक्टिव बना के रहूंगा, वो गली के चार कुत्ते, एक मरने वाला है उसमें से। मैं उन चार कुत्तों का जीना आराम कर दूंगा, लेकिन मैं उनको एक्टिव बना के रहूंगा। चार पॉइंट बताए हैं, दोहरा लेते हैं एक बार। पक्का वाला मन बनाना पड़ेगा। कितने लोग बोल रहे हैं पक्का वाला मन बना लिया सर इस बार? टारगेट जीतना है तो जीतना है। अच्छा, ये जो मुसीबत है टारगेट जीतने की, एक दो बार है, जब तक आपकी लेफ्ट राइट में अच्छे लोग नहीं आ जाते। एक दो बार मेहनत करो, एक दो बार भागा दौड़ी करो, एक दो बार ज्यादा प्लान दिखाओ, एक दो बार ज्यादा लोगों को लाओ, फिर आप अपने आप जीतने लग जाओगे। क्यों? क्योंकि शुरुआत में एक दो बार इन्होंने बहुत भागा दौड़ी कर ली, एक दो बार बहुत मेहनत, क्योंकि जो लोग दबा के मेहनत कर लेते हैं, बाकी के सारे ऑप्शन हटा देते हैं, भयंकर फोकस कर लेते हैं, उनको कुछ ही टाइम मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन, लेकिन ये आलसी ढीले, आलसी ढीले उन लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए जल्दी जल्दी सुधर जाओ, जल्दी जल्दी आगे बढ़ो। Number one, number one, number one, target जीतने का पक्का मन बनाना पड़ेगा। नंबर दो, बाकी सारी जगहों से मन हटाना पड़ेगा और एक ही जगह लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर ये लोग डायमंड लेवल पर इतना बाहर रह के, इतना कमिटमेंट दे के, इतनी मेहनत करके अगर काम कर रहे हैं, तो हम लोग कौन सी खेत की मूली हैं? हमको भी मेहनत करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए? और हमको इतना घर से दूर नहीं रहना पड़ रहा है, हम डेली घर में ही रह रहे हैं। सुबह जाएं, शाम को वापस आ जाएंगे, दो दिन जाएं, दो दिन बाद वापस आ जाएंगे। लेकिन, लेकिन इन्होंने पक्का वाला मन बना रखा है कि यार हमको रॉयल्टी पे पहुंचना है, हमको ऐसा करना है, हमको वैसा करना है, हमको मर्सिडीज लानी है, हमको ये करना है। और आप लोग अपने आप को देख लो। तो आपको इस बार टारगेट बनाने का ये चार पॉइंट आपको अपनी बार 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 दोहराने पड़ेंगे। नंबर वन, पक्का वाला मन बनाना पड़ेगा। दूसरा, निन्यानवे परसेंट चीज़ों से मन हटाना पड़ेगा। तीसरा, चार तरीके के जो डिसीजन है उसमें फिजिकल डिसीजन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो लेना पड़ेगा। रोज मेहनत करना, जगना, जगने से क्लियर होगा कि भाई हम वास्तव में प्रेरित हैं कि नहीं किसी काम से, क्योंकि जगने का कारण कई लोग बोलते होंगे, इनमें से जो लोग पैनल पे आ जाते हैं ना, वीडियो चालू करते हैं, उनको बेवकूफ़ मानते होंगे वो लोग अपनी नज़र में, जो लोग वीडियो चालू नहीं करते। और कई लोग तो पैनल पे ही नहीं आते, वो तो कम से कम तारीफ के पात्र हैं जो कम से कम क्लिक करके दोबारा सो तो जाते हैं। भाई क्लिक करके जो सोते हैं वो तो उनसे ज़्यादा तारीफ के पात्र हैं ना जो आते ही नहीं, वो तो अच्छी क्वालिटी है उनकी। लेकिन बस उनकी इतनी है, छः उनका अलार्म लगा रखा होगा उन्होंने, छः बज के एक मिनट पहले, पाँच उनसठ पे अलार्म बजा, थोड़ी सी आंख खोली, क्लिक किया और आवाज़ थोड़ी कम करी वॉल्यूम की, क्योंकि ज़्यादा आवाज़ में सो नहीं सकता ना आदमी, कम करी और इधर करवट ली दूसरी तरफ और कुछ भी बकते रहो तो हमारी तो हाजिरी लगी गई।
बोलो, ये उनसे तो अच्छे ही हैं जो कम से कम बेचारे आ नहीं रहे। कितने लोगों ने आप में से राख डालने की कहानी सुनी है? एक औरत गांव में, दो मिनट में सुना देता हूं। एक औरत गांव में बड़ी जिद्दी औरत थी और एक मांगने वाला आता था गांव में। तो मांगने वालों को आपने देखा है, आते आते हैं और आने के बाद आपके दरवाजे पे आ जाते हैं। तो मांगने वाला एक बद-, एक औरत के घर जाता था, दरवाजे पे आके मांगता था कि माई कुछ दे दो। अब माई क्या है, देना नहीं चाहती थी, तो कभी बाहर ही ना निकले, वो कुंदी खटखटा खटखटा के चला जाए, फिर कभी कुछ करे कभी कुछ करे ये। और ज़्यादातर वो क्या करती थी, उसने टाइमिंग सेट कर ली थी कि बाबा आएगा साढ़े दस बजे सुबह, तो वो सवा दस बजे अपने घर ताला वाला लगा के बाहर निकल जाती थी। बाबा ने एक बार पक्का मन बनाया कि लेके ही रहूंगा। इस बार बिल्कुल चुप, अपना कटोरा वटोरा अंदर रख के साढ़े नौ बजे बोला उसी के घर से चालू करूंगा। समझ में आ रहा है? अब साढ़े नौ बजे बेचारी कुछ कर रही होगी अपना काम धंधा। साढ़े नौ बजे बाबा बिल्कुल गांव में चुप आ गया, कोई बात नहीं करूंगा, बोला उसी के घर से बौनी करूंगा आज और देखता हूं कैसे नहीं देगी। अब बेचारी अंदर फंस गई, बाबा दरवाजे पर खड़ा है और कुंदी बजा रहा है और वो जो अपना आलाप गाते हैं कि माई दे दो फलाना जो भी करते हैं वो कर रहा है, और औरत बेचारी अंदर फंस गई और इतनी ज़्यादा देर हो गई है तो पड़ोसी इकट्ठे होने चालू हो गए। पड़ोसी भी क्या करेंगे, जब वो बार बार कुंदी बजाएगा, पड़ा रहेगा, जिद करेगा, तो पड़ोसी इकट्ठे होने लगे। अब पड़ोसी भी बोलने लगे कितनी ख़राब औरत है, बेचारे को दे देवा दे, ऐसी कौन सी जिद है, ऐसी फलाना क्या है, ऐसी कितनी सतवंती बन रही है, ऐसी क्या करेगी, ऐसे बोलेंगे ना गांव में। तो वो सब बोलने लगे, अभी फंस गई क्या करे। तो गांव में चूल्हे में से राख लाई, मुट्ठी भर के, लाना था आटा लेकिन क्या लाई, राख लाई। और राख लाके उसके आटे के पात्र में, थोड़ा सा आटा था रात वात का जो भी होगा, उसके पात्र में डाल दिया। जैसे ही राख डाली तो सारे पड़ोसी फिर और बुरी बुरी बोलने लगे, अरे बोला बकवास औरत है, ये है वो है, और बोला राख डाल गई, उसका पुराना आटा भी ख़राब कर दिया, ऐसी बेचारे क्या उससे इसका नफरत है, ऐसा क्या है, फलाना है, ये है वो है। और बाबा हंस रहा है, मस्त हो रहा, हंस रहा है, खुश हो रहा है और नाच रहा है, अब मजा आ गया, अब बोला ठीक है वो ये वो। और पड़ोसी बोल रहे एक वो औरत खराब है, एक ये बाबा भी पागल है। क्यों? क्योंकि औरत तो जिद्दी है, देना नहीं चाहती, और बाबा इसलिए पागल है कि राख डाल गई, आटा खराब हो गया पुराना, और फिर भी हंस रहा है, खुश हो रहा है, नाच रहा है। तो उस बाबा से पूछा, बाबा क्या बात है, ऐसी ऐसा क्या मिल गया तेरे को, राखी तो डाली है ना। बोला बात ये नहीं है डाली है, बोला अब डालना सीख गई है, कल आटा भी डालेगी। बोला अब डालना सीख गई है, पहले तो डालती ही नहीं थी।
क्या सीख गई अभी? तो वो जो बेचारे क्लिक करके बैठ जाते हैं ना, वो वीडियो ऑन करेंगे क्योंकि अब डालना सीख गए हैं कि अभी वीडियो चालू भी करना चाहिए, पैनल ऑन करना चाहिए। और इस बात का फिजिकल, फिजिकल से इस बात का बड़ा रिलेशन है। मैं आपको अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूं, मैं भी कई दिन पैनल पर नहीं आता हूं, कभी ट्रेन में, कभी कहीं, कहीं ना कहीं बिजी रहता हूं, नहीं आता हूं, लेकिन मैं अपनी तारीफ बता रहा हूं इसलिए लगभग चार सालों से मैं पैनल चला रहा हूं। दो हज़ार बीस में हुआ था कोरोना, अब तक मैंने एक दिन के लिए किसी को बटन नहीं सौंपा है अपना। मैं चाहूँ तो शहजाद को लॉग आईडी पासवर्ड दे दूं, मैं चाहूँ तो गुप्ता जी को लॉग आईडी पासवर्ड दे दूं, अमित को लॉग आईडी पासवर्ड दे दूं और बोलूं खुद चला लेना, खुद बंद कर लेना, क्योंकि मैं अपने को मजबूर रखना चाहता हूं किसी ना किसी बात पर, क्योंकि मेरे को बहुत आगे जाने हैं। डेली पैनल को चलाता मैं ही हूं तब से लेके अब तक चार सालों से, किसी को नहीं दिया मैं लॉग आईडी पासवर्ड। इसलिए नहीं दिया कि इन पर भरोसा नहीं है, इसलिए नहीं कि इन पर भरोसा नहीं है, इसलिए कि मैं स्वतंत्र नहीं होना चाहता किसी भी चीज़ से। अगर मैं स्वतंत्र हो जाऊं और मैं बोल दूं इनको कि भाई लॉग आईडी पासवर्ड है तुम्हारे पास, चला के खुद ही बंद कर देना, तो फिर मेरे में संशय है, क्योंकि मेरा फिजिकल अभी कमज़ोर हो रहा है, मैं आलसी हो रहा हूँ, मैं ढीला हो रहा हूँ और मैं ये होना नहीं चाहता। मैं अगले चार साल, चालीस साल तब तक ऐसे ही पागलों की तरह दीवाना मिलूंगा आपको। ये मेरा वादा है अपने आप से, बशर्ते कि मैं जहाज़ में ना हूँ और बशर्ते कि मैं ट्रेन में ना हूँ। और ट्रेन में और जहाज़ में रहूँगा तो ज़्यादातर इनको बता देता हूँ कि भाई मैं ट्रेन में जहाज़ में हूँ। कई बार मोबाइल क्या है, वहाँ सिक्योरिटी में अंदर जाता है और सुबह की मैं फ़्लाइट लेता हूँ, ज़्यादातर छः साढ़े छः की रहती है। मैं यहाँ सिक्योरिटी चेक करा रहा हूँ, मोबाइल यहाँ रख दिया और जैकेट उतारनी पड़ती है, ठंड का टाइम है, जैकेट उतार दी, सिक्योरिटी चेक हो रही है, मेरे को ध्यान आया छः बज रहे हैं, मैं गया, पहले मैंने उससे रिक्वेस्ट करी, मैंने कहा पैनल चला लेता हूँ, पैनल चला के सिक्योरिटी में रख दिया, मैंने कहा चलता रहेगा, पार हो जाएगा, मैं भी यहाँ से निकल जाऊँगा। लेकिन हमेशा छः बजे या कभी एक आध बार इन्होंने फ़ोन किया अगर लेट हो गया मैं, लेकिन पैनल मैंने हमेशा चलाया। जब मैं अपने आप को, को इतना मजबूर रख सकता हूँ तो तुम क्यों नहीं रखते? मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, ऐसा क्या मिल गया तुम्हें? क्यों जी, ऐसा क्या मिल गया है? ऐसी कितने करोड़ों का खेत है तुम्हारे पास? क्योंकि मैं उस परिवार से आया हूं, एक छटाक पिताजी का नहीं लिया मैंने, एक छटाक। मेरे पास एक इंच जमीन पिताजी की नहीं है, एक रुपया पिताजी का नहीं है, एक कुछ भी उन्होंने मेरे को दिया ही नहीं। अपने नाम के अलावा उनसे मैं किसी भी चीज़ को मांगने वाला नहीं हूँ। समझ में आ रहा है आपको? और मैं किसी भी कीमत पर यहाँ पर आगे निकलना चाहता हूँ, अभी भी किसी भी स्थिति में। तो आपको ऐसा क्या मिल गया है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जो सुबह इतनी नींद आ रही है, पैनल नहीं उठ रहा, चालू नहीं हो रहा, वीडियो चालू नहीं हो रही। तो कितने लोग बोलते हैं कि ये फिजिकल डिसीजन की निशानी है नंबर वन, कि आप पैनल पर वीडियो चालू करते हो, टाइम से आते हो या नहीं आते हो। बोलो आप। मजबूरियां कुछ भी हो सकती हैं, मजबूरियां आप कितनी भी गिना सकते हो, मजबूरी गिनाने में हम नंबर वन हैं, लेकिन मजबूरियां होने के बावजूद भी वो काम किया जाए, उस आदमी को कलाकार मानते हैं। बोलो आप।